नमस्कार, मैं Viraj Arya आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने एजुकेशनल चैनल science samrajya पर, जहां क्लास 11th एवं 12th की तैयारी काफी बेहतरीन तरीके से आप सभी बच्चों को करवाई जाती है। तो आज जो है काफी बेहतरीन दिन है हम लोगों का, क्योंकि बहुत इंतजार के बाद, है ना, बहुत इंतजार के बाद आज फाइनली class 12th physics का इंग्लिश मीडियम बैच जो है मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं। जैसा कि मैंने आप सभी बच्चों से प्रॉमिस किया था कि मैं जल्द ही इंग्लिश मीडियम का बैच आप सभी के लिए लेकर के आऊंगा, जो कि सिर्फ बोर्ड के लिए सफिशियंट नहीं होगा। इसमें आपको जेईई मेंस का भी कंटेंट मिलेगा, नीट का भी कंटेंट मिलेगा और एनडीए का भी मिलेगा, और ट्वेल्थ लेवल के जितने भी कंपटीशन के एग्जामिनेशन हैं सभी का सभी का सफिशियंट कंटेंट जो है आपको यहां पर मिलेगा। जितने भी कंपटीशन एग्जाम है सभी को टच करेंगे हम लोग। और फाइनली चैप्टर एंड करने के बाद जेईई मेंस के क्वेश्चन बैंक को हम लोग करने वाले हैं, नीट के क्वेश्चन बैंक को करने वाले हैं, एनडीए के क्वेश्चन बैंक को करने वाले हैं, और साथ ही साथ सीयूईटी का जो एग्जाम अभी आपके आ, सामने आ रहा होगा, बहुत ही फेमस होते जा रहा है एग्जामिनेशन, काफी इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन है आप सभी बच्चों के लिए आफ्टर ट्वेल्थ, इसका भी क्वेश्चन बैंक हम लोग डिस्कस करेंगे चैप्टर खत्म करने के बाद। तो आप सभी बच्चों को मैं एक बात बोलना चाहूंगा कि आप लोग काफी बेहतरीन तरीके से और काफी सिंसियर होकर के और काफी सीरियसली जो भी लेक्चर आने वाले हैं, ये जो भी लेक्चर्स आने वाले हैं, इन सभी को फॉलो कीजिएगा, प्रॉपर नोट्स बनाइएगा और जैसे ऑफलाइन में पढ़ते हैं वैसे ही आप अपनी पढ़ाई ऑनलाइन में भी कीजिएगा, तभी आपको कुछ बेनिफिट जो है होने वाला है। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे आज चैप्टर वन को, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का जो आपका हाफ पार्ट है electric charge and field, इसको हम लोग स्टार्ट करेंगे। और समझाने का तरीका इतना बेहतरीन आप सभी बच्चों को मिलेगा कि आप जो है, है ना, वीडियो देखने के बाद कहोगे कि भाई पहले ये लेक्चर हमको मिलना चाहिए था। ठीक है, तो आप सभी बच्चे एकदम पेशेंस बना करके, पहला ये लेक्चर है तो पेशेंस बना करके पूरा लेक्चर देखिए, आपको हर टॉपिक महसूस होगा, आपको ऐसा लगेगा कि मेरे सामने हर टॉपिक जो है वो चल रहा है। तो स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस क्लास को। जैसा कि मैंने आपको लिखा है कि फिजिक्स जो है यहां पर सिर्फ और सिर्फ बोर्ड को टच नहीं करेगा, जेईई मेंस को भी पूरा पूरा टच करेगा। थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तो कंप्लीट आपको हर चीज मिलने वाला है, चाहे हमको जितनी मेहनत करनी पड़े, जितनी पढ़ाई करनी पड़े, जितना एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना पड़े, आप बच्चों के बीच मैं सारी चीजों लेकर सारी चीजों को लेकर के आऊंगा। साथ ही साथ नीट और एनडीए, हमारा मेन फोकस जो है वो बोर्ड रहेगा, जेईई मेंस रहेगा, नीट रहेगा और एनडीए रहेगा। हमारा लेक्चर जिस तरीके से होगा, जहां तक बोर्ड का कंटेंट होगा, जहां तक बोर्ड का थ्योरी होगा, न्यूमेरिकल होगा, वहां तक मैं पढ़ा दूंगा और आपको बता दूंगा कि भाई यहां से बोर्ड का सफर खत्म होता है, यहां से अब कंपिटेटिव व्यू जो है वो शुरू हो रहा है। तो जिन बच्चों को डिटेल में जाना होगा वहां से पढ़िएगा, जिनको सिर्फ बोर्ड की पढ़ाई करना होगा वो वहां पर स्किप कर दीजिएगा, वहीं तक पढ़ लीजिएगा, आपको कोई भी नुकसान होने वाला नहीं है। ठीक है, तो लेक्चर वन है आज। ठीक है, मेरा नाम विराज आर्या है, एक बार फिर से आप सभी बच्चों का स्वागत करता हूं आपके अपने इस एजुकेशनल चैनल science samrajya पर। ठीक है, चलिए भाई साहब, तो पहला अपना जो चैप्टर है आज, आज का अपना जो फर्स्ट चैप्टर है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। आज जो हम लोग डील करने वाले electric charge and field को, ये ब्रांच है किसका? तो ये ब्रांच है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का, और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जो है भैया वो फिजिक्स का ब्रांच है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स होता क्या है? तो study of charge at rest, है ना। स्टैटिक चार्ज के बारे में जिस, जिस ब्रांच में हम लोग डिस्कस करते हैं फिजिक्स के, उसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। अगर थोड़ा सा ध्यान दोगे तो यहां पर लिखा हुआ है क्या? इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। क्या लिखा हुआ है? इलेक्ट्रोस्टैटिक्स लिखा हुआ है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जो है ये दो वर्ड से मिलकर के बना हुआ है। देखिए एकदम शून्य से शिखर तक जाएंगे, छोटी छोटी बातों से शुरू करेंगे और बड़ी बड़ी बातों पर जाकर के खत्म करेंगे। तो आप सभी बच्चे अगर कोई पढ़ने में बहुत ज्यादा ब्रिलियंट होंगे तो उन, वो ये नहीं दिमाग में रखिएगा कि बहुत बेसिक लेवल से सर स्टार्ट करें, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको कुछ भी पता नहीं होता है, तो उनको भी लेकर के चलना है। पढ़ने पर उनका भी हक है भाई, उनका भी लाइफ है, उनको भी लाइफ में जाकर के अच्छा करना है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जो है इसको अगर आप ठीक से देखोगे तो ये दो वर्ड से मिलकर के बना हुआ है, जिसमें फर्स्ट पार्ट जो है आपको क्या दिख रहा है? इलेक्ट्रो दिख रहा है। क्या दिख रहा है आप सभी बच्चों को? फर्स्ट पार्ट जो है वो इलेक्ट्रो दिख रहा है, और दूसरा अपने पास क्या है? तो दूसरा है अपने पास स्टैटिक्स, है ना। अब देखो इलेक्ट्रो का मतलब होता है चार्ज, इलेक्ट्रो का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रो का मतलब होता है चार्ज। और स्टैटिक्स का अगर हम लोग बात करें, स्टैटिक्स का हम लोग अगर बात करें तो स्टैटिक्स का मतलब होता है रेस्ट। क्या होता है? रेस्ट होता है। तो आप ठीक से अगर देखो तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स लिंक्ड है चार्ज से, और ऐसे चार्ज से जो चार्ज रेस्ट पर होते हैं, और जो चार्ज रेस्ट पर होते हैं उनको हम लोग कहते हैं स्टैटिक चार्ज। उनको क्या कहते हैं? उनको हम लोग कहते हैं स्टैटिक चार्ज कहते हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं कि electrostatics is the branch of electrostatics is the branch of physics in which we study about charge at rest और we can say static charge, ठीक है। तो भैया ये क्लियर हो गया। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का दो पार्ट है, जिसमें आपका पहला पार्ट है electric charges and field, जिसको आज हम स्टार्ट करने वाले हैं, और दूसरा पार्ट है आपका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटर, जिसको हम इसे खत्म करने के बाद स्टार्ट करेंगे। हर तरीके से आपको मजबूती दिया जाएगा, हर तरीके से आपका साथ दिया जाएगा। आप बच्चे बस डिसिप्लिन से अपनी पढ़ाई करते रहिए, और ये आप पर डिपेंड करेगा कि जो मैंने सीरीज स्टार्ट किया इंग्लिश मीडियम का, ये कितने दिन चलेगा, कैसे चलेगा, है ना, और कितनी सारी मेहनत होगी। आपका रिस्पॉन्स पे डिपेंड करेगा। आपका रिस्पॉन्स जितना बेटर होगा हम उतना बेटर हर चीज को लेकर के आएंगे, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे आज का electric charges and field. इसमें सबसे पहला जो टॉपिक है my dear वो है चार्ज, है ना। तो आज सबसे पहला टॉपिक को हम लोग डिस्कस करेंगे, व्हाट इज चार्ज. भैया ये चार्ज नाम का जो बला है ये होता क्या है, ये चार्ज होता क्या है? मेरे प्यारे साथी ध्यान देना, थोड़ा सा थोड़ा सा ध्यान देना, है ना मुन्ना, थोड़ा सा ध्यान देना। यहां अगर प्लस है, यहां भी प्लस है, तो इसमें क्या होता है सर? कुछ तो होता है। अरे कुछ क्या होता है बताओ? ये दोनों एक दूसरे से दूर जाते हैं, ये दोनों एक दूसरे से दूर जाते हैं। अगर यहां माइनस है, यहां पर अपने पास माइनस है, इसमें भी कुछ कुछ होता है, क्या होता है? ये भी एक दूसरे से दूर जाते हैं, ये भी क्या भैया एक दूसरे से दूर जाते हैं। यहां पर अपने पास प्लस है, यहां पर अपने पास माइनस है सर, इसमें भी कुछ कुछ होता है। इसमें क्या होता है, ये दोनों एक दूसरे के पास आते हैं। इसमें अगर माइनस है यहां पर, यहां पर अगर प्लस है सर, इसमें भी कुछ कुछ होता है। और यहां पर क्या होता है, तो ये भी एक दूसरे के नजदीक आते हैं, एक दूसरे के पास आते हैं। भाई एक बात बताओ, ये दूर जा रहा है तो अपने मन से तो दूर नहीं जा रहा होगा। बाबा न्यूटन ने कहा है कि कोई भी पार्टिकल अपना पोजीशन तब तक चेंज नहीं करेगा जब तक उस पर फोर्स ना लगे। तो अगर ये रिपेल कर रहा है, दूर जा रहा है एक दूसरे से, that means यहां पर यह बात कंफर्म है कि इस पर फोर्स लग रहा है। और फोर्स कैसा लग रहा है, तो फोर्स ऑफ रिपल्सन लग रहा है। ये इसको कर रहा होगा रिपेल, और सिमिलरली अगर ये इसको चाटा मारेगा तो ये भी मारेगा according to third law of motion. तो ये भी इसको रिपेल कर रहा है, ये इसको रिपेल कर रहा है, ये भी इसको रिपेल कर रहा है। ये दोनों में अट्रैक्शन है तो ये अट्रैक्ट कर रहा है, ये भी अट्रैक्ट कर रहा है, ये अट्रैक्ट कर रहा है, ये भी अट्रैक्ट। अगर ध्यान दोगे तो यहां पर काम कर रहा है रिपल्सन फोर्स, है ना, यहां पर काम कर रहा है तुम्हारा क्या, रिपल्सिव फोर्स काम कर रहा है। और थोड़ा सा और ध्यान दोगे तो यहां पर आपका काम कर रहा है अट्रैक्टिव फोर्स। यहां पर कौन सा फोर्स काम कर रहा है, अट्रैक्टिव फोर्स। अरे भैया एक बात बताओ, ये जो रिपल्सन और अट्रैक्शन का फोर्स आया ये किसके वजह से आया, ये चार्ज के वजह से आया। मतलब चार्ज किसी भी पार्टिकल का, किसी सब्सटेंस का, किसी बॉडी का एक तो प्रॉपर्टी है सर, जिसके वजह से इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन और अट्रैक्शन फोर्स जो है उन चार्ज पार्टिकल के बीच काम करता है। ले भैया हो गया चार्ज क्लियर। चार्ज किसी भी पार्टिकल का, किसी भी सब्सटेंस का, किसी भी बॉडी का वह प्रॉपर्टी है जिसके वजह से उनमें इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक रिपल्सन या इलेक्ट्रिकल रिपल्सन और अट्रैक्शन का फोर्स जो है वो काम करता है। तो ये तो हो गया भैया टेंथ का डेफिनेशन, है ना। ये किसका डेफिनेशन हो गया, टेंथ का डेफिनेशन। ट्वेल्थ में यही डेफिनेशन को थोड़ा सा इनहेंस किया गया है। फोर्स जो लगता है ना बच्चा, ये किसी ना किसी फील्ड के वजह से लगता है। जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो ग्रेविटेशनल फील्ड में लगता है, इलेक्ट्रिकल फोर्स जो है इलेक्ट्रिक फील्ड में लगता है। अब बोलोगे सर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड चार्ज के चारों तरफ का, चारों तरफ का फील्ड होता है। चार्ज के चारों तरफ के एरिया को, बाउंड्री को हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं। तो च-, अब इस चार्ज का डेफिनेशन को थोड़ा सा इनहेंस करेंगे। यहां पर लिखा है charge is that property of a substance due to which it, it produces and sense, या फिर फील्स भी यहां पर बोल सकते हो, sense electric and magnetic field around itself. देखिए अगर चार्ज है, अगर चार्ज है अपने पास, है ना, चाहे प्लस हो या अपने पास माइनस हो, तो अपने चारों तरफ एक फील्ड बनाएगा जिसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या बोलते हैं बच्चा, इलेक्ट्रिक फील्ड। अगर दूसरा चार्ज पार्टिकल इसमें आएगा तो उस पर अट्रैक्शन या रिपल्सन का फोर्स लगने वाला, जैसे प्लस आ जाए और ये प्लस है तो विकर्षित करेगा, मतलब रिपेल करेगा। और अगर माइनस आ जाए, ये अपने पास प्लस है तो उसको क्या करेगा, ओ, ओ, उसको अपने पास, है ना, अट्रैक्ट कर लेगा। तो चार्ज जो है ये एक फील्ड बनाया जिसको इलेक्ट्रिक फील्ड बोलते हैं। दूसरा चार्ज पार्टिकल उसमें आया तो वो फील किया अट्रैक्शन और रिपल्सन का फोर्स, ये डिपेंड करेगा नेचर ऑफ चार्ज पे। अगर किसी भी वायर में, किसी भी वायर में करंट का फ्लो हो रहा है, तो करंट का फ्लो हो रहा है इसका मतलब क्या है कि भैया चार्ज चल रहा है, है ना, चार्ज चल रहा है, तो इसके चारों तरफ एक क्षेत्र बनता है बच्चा, इसके चारों तरफ, है ना, एक इसके चारों तरफ एक फील्ड बनता है जिसको हम लोग मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। और इसमें भी अगर दूसरा चार्ज पार्टिकल आता है तो इस पर फोर्स लगता है। That means चार्ज जो है इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड को क्रिएट करेगा, बनाएगा, और उसमें अगर दूसरा चार्ज पार्टिकल आएगा तो उस पर फोर्स लगेगा, चाहे वो इलेक्ट्रिक फोर्स हो चाहे वो मैग्नेटिक फोर्स हो, तो फोर्स लगेगा। तो जाहिर सी बात है कि दोनों चार्ज उसको फील करने वाला, सेंस करने वाला। तो यही बोला जा रहा है कि charge is that property of a substance due to which it produces and sense electric and magnetic field around itself. Electric field तब क्रिएट होगा जब चार्ज रेस्ट में होगा, जब चार्ज मूव करेगा यूनिफॉर्म वेलोसिटी से तब मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, और जब एक्सेलरेटेड चार्ज होता है बच्चा तब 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 है ना वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को भी जनरेट करता है। तो आगे हम लोग इस चीज के बारे में देखने वाले हैं। तो I hope so आप सभी को चार्ज का introduction जो है कि चार्ज क्या होता है, what is charge, ये आपके माइंड में क्लियर होगा। अगर क्लियर होगा तो आपको कमेंट सेक्शन में एक प्यारा सा कमेंट डाल देना है कि हाँ भैया आप जो बता रहे हो वो क्लियर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिर्फ बोर्ड तक ये कंटेंट सफिशिएंट नहीं होगा, मैं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं जितने भी बच्चे, जितने भी बच्चे क्लास ट्वेल्थ में और किसी भी कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं, एक बार मेरा लेक्चर देख लेना प्यारे। क्यों देख लेना? क्योंकि आपका जो ये सीढ़ी है ना चढ़ने वाला, ठीक है, उसके बाद जो उड़ान भरोगे ये सीढ़ी मजबूत करेंगे Viraj Sir, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, types of charge है ना, now types of charge हम लोग देखने वाले हैं। देखिए types of charge से पहले मैं आप सभी बच्चों को कुछ बताना चाहूंगा, न्यूट्रल ऑब्जेक्ट के बारे में बताना चाहूंगा, ठीक है, कि न्यूट्रल ऑब्जेक्ट जो है भैया ये होता क्या है। मान लीजिए कि ये कोई बॉडी है, ये क्या है, कोई बॉडी है, और ये बॉडी जो है अपने पास ये न्यूट्रल है, ये क्या है, न्यूट्रल है। तो न्यूट्रल है तो इसमें क्या होगा, कुछ तो खास बातें होंगी, इसीलिए तो इसको न्यूट्रल कहा जाता होगा। अरे भैया हम इंसान हैं, क्यों? क्योंकि इंसान की तरह दिखते हैं, है ना। अब जाकर के तुम जानवर को इंसान थोड़ी बोल सकते हो, तो कुछ ना कुछ खास बातें होती है तभी हम लोग जो है सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंस लगाते हैं कि ये चीज ऐसा है। तो न्यूट्रल बॉडी का मतलब क्या हुआ, तो इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर होते हैं प्यारे, है ना। इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन क्या होते हैं, बराबर, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर है नंबर ऑफ प्रोटॉन के। इसका मतलब है कि इसमें नेट चार्ज जो है, इसमें नेट चार्ज जो है भैया वो होगा जीरो। अब आपके मन में सवाल आएगा कैसे, बताओ सर कैसे, कुछ भी बोलोगे हम भरोसा थोड़ी कर लेंगे। अरे भाई देख कैसे, है ना। अब ध्यान से समझोगे, ध्यान से समझोगे तो अपने पास अगर कोई भी एटम है, ठीक है, अपने पास एक्स कोई अपने पास क्या है, कोई एटम है, है ना। तो देखो तो ध्यान से इसका रिप्रेजेंटेशन आपको पढ़ाया गया होगा कि नीचे में लिखते हैं हम लोग जेड, ऊपर में लिखते ए, और सिर्फ इतना ही नहीं, आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, ए को यहां पर लिख सकते हो, जेड को यहां पर, और सिर्फ इतना ही नहीं, आप, आप जेड यहां लिख सकते हो, ए यहां लिख सकते हो। कौन क्या है सर एक बार समझा दो। और आप ऐसा भी लिख सकते हो, है ना, कि आप जेड यहां पर, ए यहां पर। कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि नीचे आप जेड लिखोगे, ऊपर ए लिखोगे, नीचे जेड लिखोगे, ऊपर ए लिखोगे। सर ये जो जेड है ना, जो जेड है इसको हम लोग बोलते हैं एटॉमिक नंबर। इसको क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं एटॉमिक नंबर, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एटॉमिक नंबर बोलते हैं, ठीक है।
और जो अपने पास ए है, है ना, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, तो ए को हम लोग बोलते हैं एटॉमिक मास। ये बात आप सभी बच्चे जानते होंगे, काफी बेसिक है। ए को क्या बोलेंगे, तो ए को बोलते हैं हम लोग एटॉमिक, एटॉमिक मास, इसको हम लोग कहते हैं। आप सभी बच्चे को थोड़ा सा ध्यान देना है। आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, बचपन से आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा कि अगर एटम न्यूट्रल है, अगर एटम क्या है, न्यूट्रल है, है ना, तो Z बराबर क्या होता है, P होता है। अगर एटम क्या है, न्यूट्रल है, तो Z बराबर P होता है। अरे भैया Z का मतलब एटॉमिक नंबर, P का मतलब, P का मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन। अगर एटम जो है, अगर एटम जो है वो अपने पास क्या है, न्यूट्रल है, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स बराबर होते हैं किसके, एटॉमिक नंबर के। और यह, यह खंड सत्य बात है, कहीं झूठा नहीं होगा, कभी झूठा नहीं होने वाला है, क्योंकि अपने पास डेफिनेशन ही होता है एटॉमिक नंबर का, नंबर ऑफ प्रोटॉन को ही हम लोग क्या कहते हैं, एटॉमिक नंबर कहते हैं। ठीक है, तो ये किसके लिए, फॉर न्यूट्रल एटम। मैं लिख देता हूं यहां पर, ये किसके लिए, तो for neutral atom, for neutral atom, है ना, ये किसके लिए है, न्यूट्रल एटम। अगर अपने पास, अगर, अगर अपने पास, है ना, इसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, न्यूट्रल एटम है, न्यूट्रल अगर अपने पास क्या है, एटम है, है ना, तो अपने पास Z किसके बराबर होता है, Z बराबर होता है, Z बराबर होता है P के। और अगर न्यूट्रल एटम है तो भैया नंबर ऑफ प्रोटॉन किसके बराबर, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के, है ना। तो हम लोग इसको ऐसा भी लिख सकते हैं। हालांकि अगर थोड़ा सा ध्यान दोगे, है ना, तो यहां पर मिसमाइंड हो गया, न्यूट्रल एटम के लिए, है ना, फॉर न्यूट्रल एटम ये फॉर्मूला सही है, और ये जो है किसी के लिए भी सही है, है ना, चाहे वो उस पर चार्ज हो या फिर अपने पास न्यूट्रल हो, Z बराबर P सब में होता है। अपने पास एटॉमिक नंबर और प्रोटॉन का जो अपने पास नंबर है वो हर एटम में बराबर होता है, और न्यूट्रल में Z बराबर P बराबर E होता है। थोड़ा सा मिस्टेक हुआ उसके वजह से सॉरी, है ना। अभी मैंने आपको जो बातें हैं वो बता दिया। कुछ और फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा होगा, क्या पढ़ा होगा कि A बराबर जो है अपने पास होता है P प्लस एन। हालांकि इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग इसे देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये ऐसा क्यों हम आपको सिखा रहे हैं, ऐसा क्यों सिखा रहे हैं, वो थोड़ी देर बाद आप सभी बच्चों को समझ में आएगा। तो आपको क्या याद रखना है, न्यूट्रल बॉडी का मतलब, न्यूट्रल बॉडी का मतलब नेट चार्ज उस पर जीरो होगा, ठीक है, और नंबर ऑफ प्रोटॉन बराबर होंगे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के। सर ये क्यों पढ़ाया, अरे थोड़ी देर बाद समझ में आएगा, अभी तो बताया, है ना, थोड़ी देर बाद समझ में आएगा, अभी तो बताया। तो यहां से आगे बढ़ेंगे, अब देखेंगे types of charge में सबसे पहला जो टाइप है वह है बच्चा पॉजिटिव चार्ज। क्या है, पॉजिटिव चार्ज है मेरे प्यारे, ध्यान देना मुन्ना, है ना, क्या है, पॉजिटिव चार्ज। अब पॉजिटिव चार्ज क्या होता है, आप सभी बच्चों को पता है कि किसी भी बॉडी से अगर इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, किसी बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो उस पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। एग्जाम्पल बताओ ना सर, एग्जाम्पल से समझने में मजा आता है, एग्जाम्पल से समझने में मजा आता है। ले एग्जाम्पल, है ना, ले एग्जाम्पल। आपने कभी तो सुना होगा कि भैया जो सोडियम है, है ना, सोडियम है, है ना, इसका जो एटॉमिक नंबर है वो होता है कितना, 11। एटॉमिक मास जो है 23 होता है। एटॉमिक मास कितना होता है, 23। ये अभी न्यूट्रल है या फिर चार्ज है? अरे भैया न्यूट्रल है।
कोई चार्ज दिख रहा है इस पर क्या? देखो इसको, देखो इसको, कोई चार्ज दिख रहा है क्या? ना, हमको तो ना दिख रहा है। तुमको अगर दिख रहा है तो भैया दो चार को आंख तुम्हारे पास होगा। इस पर कोई चार्ज नहीं, इसका मतलब ये न्यूट्रल है। न्यूट्रल है तो न्यूट्रल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन के। तो भैया यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि जेड कितना है, तो जेड तो खास करके दिखाई दे रहा है, है ना, साफ साफ आंखों से इलेवन है। प्रोटॉन कितना होगा, चूंकि न्यूट्रल है तो इलेवन ही होगा। इलेक्ट्रॉन कितना होगा, वो भी इलेवन ही होगा। बोलो कोई दिक्कत, कोई परेशानी? I think आप लोगों को नीचे नहीं दिख रहा है तो मैं इस चीज को जो है यहां पर लिख देता हूं, है ना, कि इसमें इलेक्ट्रॉन कितना होगा, तो वो भी होगा कितना, इलेवन। आपने कभी तो सुना होगा कि सोडियम जो है एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन को जब खोता है, एक इलेक्ट्रॉन का जब त्याग करता है, तब उस पर एक धनावेश आता है। बहुत अच्छा बात है ना, वो एक्वायर करता है एक पॉजिटिव चार्ज को एक इलेक्ट्रॉन को लॉस करके, ठीक है। तो सोडियम है भाई साहब, एक इलेक्ट्रॉन जो है किसी को दे दिया, किसको दे दिया, अपना रिश्तेदार को दे दिया, है ना, तुमको क्या मतलब उससे, किसी को सोडियम एक इलेक्ट्रॉन दे दिया तो उस पर एक पॉजिटिव चार्ज आएगा। क्या अभी बताओ, अभी बताओ क्या जेड जो है बदल जाएगा? ना। क्या अभी ए बदल जाएगा? ना। तो फिर बदलेगा क्या? बदलेगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। अरे भाई जेड अभी भी इलेवन ही होगा, है ना, पी अभी भी कितना होगा, इलेवन ही होगा। इलेक्ट्रॉन ग्यारह को था, एक वो अपन पड़ोसी को दे दिया, एक वो किसको दे दिया, अपन पड़ोसी को दे दिया, तो वो घट जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। That means जब भी कोई भी, कोई भी ऑब्जेक्ट जो है इलेक्ट्रॉन का लॉस करता है तो वो पॉजिटिव चार्ज को अपने ऊपर एक्वायर करता है भाई साहब, है ना। तो वही लिखा है, when an object gives up electron, मतलब किसी को दे देता है, है ना, इट एक्वायर्स पॉजिटिव चार्ज, जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं। उसके बाद लिखा है decrease, decrease in electron compare to proton indicates positive charge. भाई देख ध्यान से, है ना, देख ध्यान से, बहुत अच्छा बात। प्रोटॉन के कंपैरेटिवली इलेक्ट्रॉन घट गया कि नहीं घट गया? अरे घटा, डिक्रीज हुआ। वही बात लिखा है, decrease in electron compare to proton indicates positive charge, ठीक है। तो ये चीजें समझ में आ रही है। अच्छा एक बात बताओ कि यहां पर अपने पास सोडियम जो है न्यूट्रल था, तो इसका नेट चार्ज जीरो होना चाहिए। हाँ, नेट चार्ज जीरो होना चाहिए। तो उसके पहले आपको पता होना ही चाहिए कि चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन और चार्ज ऑफ प्रोटॉन कितना होता है। तो electron, charge on electron, charge on electron, charge on electron, ठीक है, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, अपने पास चार्ज इलेक्ट्रॉन पर होता है माइनस ई, और चार्ज ऑन प्रोटॉन, ठीक है भैया, चार्ज ऑन प्रोटॉन, तो चार्ज प्रोटॉन पर कितना होता है, तो प्रोटॉन पर होता है प्लस ई। और जो आप ई देख रहे हैं ये क्या वाला है, तो ई होता है basic charge, fundamental charge. Fundamental charge का मतलब क्या, सबसे छुटका आवेश, है ना। हालांकि अभी क्वार्क अप क्वार्क डाउन है, हमको पता है, एनसीईआरटी इस बात का जिक्र किया हुआ है, लेकिन ठीक है उस चीज को मान्यता नहीं मिला है तो चर्चा नहीं करेंगे, ठीक है। ई का वैल्यू होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. कितना होता है, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. आप सभी बच्चों को ध्यान रखना है इस चीज को। तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज आप याद किए होंगे minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अरे वही बात है, माइनस ई, ई का मान यहां से चिपका देगा माइनस का 1.6 point six into ten to the power minus eleven coulomb हो जाएगा, मा-, माफ करना माइनस नाइनटीन कूलम हो जाएगा। अब चार्ज ऑन प्रोटॉन मैंने बताया प्लस ई, अब तुम ई का वैल्यू वहां चिपका दो, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb हो जाएगा। बहुत अच्छा सर, बढ़िया सर, है ना। अब निकालो यहां पर सोडियम पर अगर चार्ज निकालोगे नेट चार्ज, भैया ग्यारह, ग्यारह प्रोटॉन है तो प्लस ई, ग्यारह इलेक्ट्रॉन है minus E, tata bye bye, काट देगा एक दूसरे को ना, नेट चार्ज हो गया कितना, जीरो। यहां पर निकालो क्या गो, क्या गो प्रोटॉन है ग्यारह गो, तो प्लस ग्यारह ई है ना, और इलेक्ट्रॉन के गो दस गो, माइनस दस ई, भैया घटेगा प्लस का ई आ जाएगा, तो गो प्लस का चार्ज आया है ना, क्लियर है ना। बताओ समझ में आया कि नहीं? अरे भाई महसूस करवा दूंगा हर टॉपिक को, हर टॉपिक को महसूस करवा दूंगा। कहां क्लासेस चल रही है, कैसे चल रही है, कितने बेहतरीन शिक्षक है, कितना एक्सपीरियंस है, कहां कहां पढ़ा रखे हैं, वो सब बात ठीक है, है ना, लेकिन हम अच्छा से पढ़ाएंगे, ठीक है, वो हम अच्छा से पढ़ाएंगे, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब समझना है किसको, नेगेटिव चार्ज को। अब किसको समझना है प्यारे, नेगेटिव चार्ज को समझना है। नेगेटिव चार्ज में क्या है, पॉजिटिव का उल्टा करना है बस, है ना। अब ध्यान से समझो, है ना, लिखा है क्या, when an object accepts electron it acquires negative charge, है ना। जब कोई भी ऑब्जेक्ट इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा, इलेक्ट्रॉन जब आएगा किसी भी ऑब्जेक्ट में तो उस पर क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज। भैया सोडियम किसी को इलेक्ट्रॉन दे रहा था ना, तो किसको दे रहा था, अपने रिश्तेदार को दे रहा था। आप वो रिश्तेदार को खोज के बुलाओ, है ना, काहे लिया इलेक्ट्रॉन, लिया तो क्या हुआ होगा, है ना। तो सोडियम का जो रिश्तेदार है, अच्छा रिश्तेदार नहीं, सोडियम का जो गर्लफ्रेंड है ना, वो है भैया क्लोरीन। क्योंकि भैया साइंस में सोडियम और क्लोरीन को बहुत प्यार दिया जाता है। सोडियम का नाम है ना इस तरीके से लिया जाता है, इस तरीके से लिया जाता है जैसे हीर रांझे का नाम लिया जाता है, समझ रहे हो भाई, है ना, लैला मजनू का नाम लिया जाता है। सोडियम आए अब क्लोरीन ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो एग्जाम्पल से इसको भी समझाते हैं, एग्जाम्पल से समझने में आप लोग को मजा आता है, ठीक है। तो एग्जाम्पल से समझाते हैं भैया, यहाँ क्लोरीन है, आप बताओ क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना, सत्रह, एटॉमिक मास कितना, पैंतीस, तो जेड कितना है इसमें, तो जेड है सर, जेड जो है अपने पास, है ना, जेड जो है अपने पास वो कितना है सर, तो जेड है इसमें सत्रह। बताओ न्यूट्रल है या चार्ज है, नहीं दिख रहा है चार्ज, है ना, तो जितना प्रोटॉन होगा उतना इलेक्ट्रॉन होगा, तो कितना होगा इसमें सत्रह। आपने कभी तो सुना होगा सोडियम एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है तो उस पर एक माइनस का चार्ज आता है, देने वाला कौन है भैया, है ना, अच्छा सोडियम बोल दिए, माफ करना उल्टा बोल दिए, क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है तो उस पर क्या आता है, एक माइनस का चार्ज आता है, और देने वाला कौन, सोडियम। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि खाली सोडियम ही दे सकता है, ठीक है, जिसके पास भी एक्सेस है इलेक्ट्रॉन का वो दे सकता है, ठीक है ना। तो मान लेते हैं कि यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन जो है क्लोरीन वो ले लिया किसी से, तो अभी भी तो भैया जेड उतना ही रहेगा, है ना, ए अभी भी उतना ही रहेगा, तो फिर बदला कौन, अरे भैया बदलेगा कौन, देखो जेड अभी भी सत्रह ही रहेगा, प्रोटॉन अभी भी सत्रह ही रहेगा, लेकिन इलेक्ट्रॉन सत्रह था एगो आया ना, अरे एगो आया ना, तो एगो जब आ गया तो प्लस एक, तो यहाँ कितना हो जाएगा, अठारह होगा। कितना होगा भाई साहब, अठारह होगा। तो देखो तो क्या लिखा, excess in electron compare to proton indicates negative charge. अरे भाई देखो प्रोटॉन कितना है, सत्रह है, इलेक्ट्रॉन कितना है, अठारह, एक्सेस हो गया ना इलेक्ट्रॉन, तो वही बात बोल रहा है कि excess in electron compare to proton indicates negative charge. तो जब आप, जब आप देखोगे कि प्रोटॉन, जब आप देखोगे कि इलेक्ट्रॉन डिक्रीज कर रहा है, पॉजिटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन का एक्सेस है तो क्या होगा वहां पर, तब वहां पर आएगा नेगेटिव चार्ज। तो पॉजिटिव नेगेटिव भैया आपका क्या हो गया, क्लियर हो गया है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, है ना। अब unit and dimension of charge, charge का आप जानते हैं, है ना, आई बराबर क्या होता है, क्यू बाई टी। तो चार्ज का फॉर्मूला यहां से क्या लिख सकते हैं हम लोग, क्यू बराबर आई इंटू टी, आई का एम्पियर, ठीक है, और टी का सेकंड, तो एम्पियर इंटू सेकंड। इसी को प्यार से, कैसे मुन्ना, इसी को प्यार से हम लोग कहते हैं चचा कुलम, ठीक है, इसी को प्यार से क्या कहते हैं, कुलम कहते हैं, दिखाते कैपिटल क्यू से। तो S I unit of charge क्या मिला आपको, कुलम मिला। तो इसका पूरा पैटर्न हम लिख देते हैं, अच्छे से समझा देते हैं आप सभी को। एक भी चार्ज का ऐसा यूनिट नहीं होगा जो किसी भी बुक में लिखा होगा, चाहे वो हिंदी मीडियम हो, इंग्लिश मीडियम हो, जेईई मेंस का हो, नीट का हो, है ना, किसी भी कंपटीशन का एग्जामिनेशन का हो, उसमें चार्ज का कोई भी यूनिट अगर लिखा होगा आपको आज इस Science Samrajya के यूट्यूब चैनल के एक पेज पर लिखा हुआ मिल जाएगा, ठीक है। नाउ है ना, इसे देखिए, SI unit of charge ampere into second, अभी जस्ट बताया, इसी को प्यार से क्या कहते हैं मुन्ना, कुलम्ब कहते हैं। CGS unit of charge ESU in electrostatics, है ना, क्या होता है ईएसयू, जिसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट, और इसको हम लोग स्टैट कुलम के नाम से भी जानते हैं। और electromagnetic unit that means EMU, magnetism में यही बनेगा क्या, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट, और इसको हम लोग एबी कुलम कहेंगे। जैसे इसको ईएसयू का स्टैट कुलम कहते हैं, एबी कुलम। इसका अपने पास एक और मात्रक होता है सीजीएस, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्रैंकलिन बोलते हैं। प्रैक्टिकल यूनिट ऑफ चार्ज, भैया जो प्रैक्टिकल यूनिट का मतलब क्या हुआ कि जो ज्यादातर प्रयोग में आता है, तो एम्पियर इंटू आवर, अरे एम्पियर इंटू सेकंड है ना, एम्पियर इंटू सेकंड है, तो बस सेकंड के जगह पर आवर लगाएंगे। क्यों? क्योंकि भैया टाइम का एक ऐसा यूनिट जो सब प्रयोग करता है, ठीक है, तो वो आवर है, घंटा है ना, तो यहां से क्या करेंगे, एम्पियर इंटू आवर। और एक और प्रैक्टिकल यूनिट होता है फैराडे, जो कि बहुत बड़का वो मात्रक है आवेश का। तो सबसे बिगेस्ट यूनिट जो है चार्ज का, जो अपने पास बिगेस्ट यूनिट है चार्ज का, वो क्या है, तो फैराडे है। क्या भैया, फैराडे। और स्मॉलेस्ट यूनिट, यूनिट जो है चार्ज का वो है फ्रैंकलिन। याद रखिएगा, सबसे छोटा मात्रक कौन है, सबसे छोटा यूनिट कौन है चार्ज का, फ्रैंकलिन। और सबसे बड़का कौन है, बिगेस्ट यूनिट ऑफ चार्ज पूछेगा तो फैराडे। क्या, फैराडे। फ्राइडे कोई नहीं बोल देना, अब फैराड कोई नहीं बोलना, कैपेसिटेंस का होता है, ठीक है, फैराडे, क्या, फैराडे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, some other unit of charge. देखिए कुलम जो है ना, ये चार्ज का बहुत ज्यादा है ना, बहुत ज्यादा बड़ा मात्रक है। एक कुलम में एक दशमलव दो पांच गुना दस के पावर अठारह इलेक्ट्रॉन होता है। इसके कुछ छोटे मात्रकों का यूज करते हैं हम लोग, छोटे यूनिट्स का यूज करते हैं हम लोग। इसमें मिली कुलम, माइक्रो कुलम, नैनो कुलम और पिको कुलम शामिल है।
One milli coulomb is equal to ten to the power minus three coulomb, one microcoulomb is equal to ten to the power minus six coulomb, one nano coulomb is equal to ten to the power minus nine, uh, minus nine coulomb, one pico coulomb is equal to ten to the power minus twelve coulomb. इस चीज को याद रखिएगा। Dimension of charge, now dimension of charge, dimension of charge क्या होगा? तो Q बराबर क्या होता है? I T. अरे भैया I मतलब इलेक्ट्रिक करंट, I मतलब इलेक्ट्रिक करंट, इसका कौन सी होगा? I होगा, और टाइम का कैपिटल T, या फिर इसको इलेक्ट्रिक करंट को हम लोग एक ए से भी रिप्रेजेंट करते हैं इसके डायमेंशन को, तो A और टाइम का T, तो I T बोल ले ए टी बोल ले, दोनों बात क्या है? सेम है। तो आपका ये भी क्लियर हुआ unit and dimension of charge. One of the best lecture for class twelfth भाई साहब, और ये मैं नहीं बोल रहा हूं, पूरा लेक्चर देखने के बाद आप भी बोलोगे, पूरा लेक्चर देखने के बाद आप भी बोलोगे, ठीक है। चलिए property of charge है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट property of charge. देखो चार्ज के बहुत सारे प्रॉपर्टी है और उन सारे प्रॉपर्टी पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं, उन सारे प्रॉपर्टीज पे हम लोग क्या करेंगे, डिस्कशन करेंगे। बट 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 कुछ फंडामेंटल प्रॉपर्टी होते हैं, कुछ बेसिक प्रॉपर्टी होते हैं चार्ज के, जिसमें तीन शामिल है, एडिटिविटी, कंजर्वेशन और क्वांटाइजेशन। तो इन तीनों पर हम लोग क्या करेंगे, बात करेंगे। इन तीनों पर क्या करेंगे प्यारे, बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे additivity of charge पर, ठीक है। Additivity of charge, नाम में क्या है, एड, एड, एडिटिविटी। एक बात बताओ, एक क्वेश्चन देते हैं, मान लो कि ये अपने पास झोला, ठीक है, इसमें सामान छुपा छुपा के तुम लोग रखते हो ना, वो क्या है, झोला, ठीक है। अब मान लो कि यहां पर है फोर कुलम का चार्ज, यहां है अपने पास माइनस फोर कुलम, यहां है टू कुलम चार्ज, बताओ नेट चार्ज इस पर कितना होगा, नेट चार्ज कितना होगा? और सर नेट चार्ज इस पर टू कुलम होगा प्लस का टू कुलम। अरे कैसे निकाला, कैसे निकाला? तो सबको जोड़ के निकाला है ना। यहां लिखा प्लस चार कुलम माइनस चार कुलम, यहां लिखा plus two coulomb, tata bye bye. तो नेट चार्ज कितना आ गया, प्लस टू कुलम। तुमको नहीं लगता है, तुमको नहीं लगता है कि किसी भी बॉडी पर नेट चार्ज निकालने के लिए उसमें जितने भी चार्ज प्रेजेंट थे सबका अल्जेब्रिक सम कर दिया तुम लोग। अल्जेब्रिक सम क्यों? क्योंकि भैया यहां पर साइन के साथ जोड़ रहे हैं, प्लस है तो प्लस, माइनस है तो माइनस लगा करके इसको क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं। भैया यही additivity of charge, यही क्या है additivity of charge. तो लिखा है the value of total charge on an object is equal to the algebraic sum of all the charges present in it. This property of charge is called additivity of charge. ठीक है, अब इसको तनी हम अच्छा से लिख देते हैं। अच्छा से कैसे? तो नेट चार्ज अगर आपको किसी भी बॉडी पर निकालना होगा तो जितने भी चार्ज प्रेजेंट होंगे सबका क्या कर देना है प्यारे, अल्जेब्रिक सम जो है वो कर देना है। यही है चार्ज का एडिटिविटी नेचर। ठीक है, यही क्या है, चार्ज का एडिटिविटी नेचर। तुम्हारे झोला में जितना आवेश, अगर तुमको कुल आवेश चाहिए है ना, कुल नेट चार्ज चाहिए, ठीक है। और कभी-कभी मैं हिंदी बोल दिया करूंगा क्योंकि मुझे पता है कि कुछ हिंदी मीडियम के स्टूडेंट भी इंग्लिश मीडियम में शिफ्ट डाउन करेंगे मेरे पढ़ाने के बाद, तो उनके लिए तो आप लोग उसको माइंड मत करना, ठीक है। तो झोला में जो अपने पास आवेश है, चार्ज है, है ना, उसका अगर नेट चार्ज निकालना चाहते हो तो सब को जोड़ करके कहोगे ले भैया ये है नेट चार्ज, यही क्या है, additivity of charge. ठीक है, चलिए अब conservation of charge. Now conservation of charge is very important for you, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है conservation of charge. देखिए आपने तो एक वर्ड सुना ही होगा, charge can neither be created nor be destroyed, है ना।
भैया ठीक है, यही है कंजर्वेशन का स्टेटमेंट। सही बात है कि आवेश जो है उसको हम क्रिएट भी नहीं कर सकते हैं, चार्ज को हम लोग क्रिएट भी नहीं कर सकते, डिस्ट्रॉय भी नहीं कर सकते। हिंदी में बोले तो आवेश की ना तो उत्पत्ति होती है ना इसका क्या होता है, विनाश होता है। ठीक है, अच्छी बात है। लेकिन अब एक नया चीज लिखा है, the total charge of an isolated system is always constant. अरे भैया बवाल चीज लिखा हुआ है ये, है ना। किसी भी आइसोलेटेड सिस्टम में नेट चार्ज का वैल्यू हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो सर ये आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है? आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है मेरे प्यारे? एक ऐसा सिस्टम जिसमें मास और एनर्जी को इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सकता है, उसको हम लोग कहते हैं आइसोलेटेड सिस्टम। उसको क्या कहते हैं? Isolated system. एक ऐसा सिस्टम जैसे मान ले कि मेरा रूम आइसोलेटेड सिस्टम है, तो मास और एनर्जी को इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं। इंट्रोड्यूस नहीं करने का मतलब क्या हुआ सर, है ना, इसका जितना मास है अभी इसमें से ना कोई चीज बाहर जाएगा ना कोई चीज बाहर से अंदर आएगा। जितना मास है वो भी कांस्टेंट रहेगा और जितना एनर्जी है वो भी कांस्टेंट रहेगा। तो भैया मास के साथ छेड़खानी नहीं कर रहे हैं, है ना, तो चार्ज कहां से बदलेगा? क्योंकि आपको हम पढ़ाएंगे कि किसी ऑब्जेक्ट पर अगर चार्ज आता है तो मास भी अफेक्ट होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो अपना मास लेके जाएगा, इलेक्ट्रॉन आएगा अपना मास, है ना, लेकर के आएगा। गजब सर, है ना, अरे सर गजब, है ना। आइसोलेटेड सिस्टम एक ऐसा सिस्टम को कहते हैं जिसमें मास एनर्जी को, है ना, इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सकता। इतना समझना, अगर तुम्हारा खोपड़ी जो आइसोलेटेड सिस्टम है तो द्रव्यमान इसमें भर नहीं सकता, अगर से निकाल भी नहीं सकता। गजब सर, है ना, आ गया समझ। एक एग्जांपल लेते हैं, एग्जांपल से आपको समझने में मजा आता है, तो एग्जांपल लेते हैं। मान लो कि यह ऑब्जेक्ट ए और मान लो कि ये ऑब्जेक्ट है बी। मान लेंगे सर, मानने में क्या जाता है, हम तो बहुत कुछ मान लेते हैं, है ना। दीने में सपना देखते हैं वो मेरी है, मैं उसका हूं, ऐसा है वैसा है, मान लेंगे सर, है ना। ये ऑब्जेक्ट ए है, ये ऑब्जेक्ट क्या है, बी है। मान लो कि न्यूट्रल है दोनों, तो इसमें जितना प्रोटॉन होगा उतना ही इलेक्ट्रॉन हो, इसमें भी जितना प्रोटॉन उतना ही इलेक्ट्रॉन। मान लो कि प्रोटॉन 10 है, इलेक्ट्रॉन इसमें 10 है, इसमें प्रोटॉन अपने पास 20 है और इसमें अपने पास इलेक्ट्रॉन कितना है, 20 है। हम क्या सिखाए थे, न्यूट्रल बॉडी अगर है तो नेट चार्ज क्या होगा प्यारे, जीरो होगा। तो चेक कर कि नेट चार्ज जीरो आ रहा है कि नहीं। अभी एडिटिविटी सिखाए ना, अगर नेट चार्ज किसी भी ऑब्जेक्ट पर आपको निकालना है तो क्या करना है, सभी चार्जेस का अल्जेब्रिक सम कर देना है। ठीक है, यही बात सिखाए ना। तो निकालो नेट चार्ज। अगर ए पर चार्ज निकालोगे तो देखो तो एक प्रोटॉन का चार्ज कितने, प्लस ई, आ एक इलेक्ट्रॉन का कितने, माइनस ई, दो प्रोटॉन तो प्लस टू ई, दो इलेक्ट्रॉन तो माइनस टू ई, आ गधा प्रोटॉन तो प्लस गधा ई, गधा इलेक्ट्रॉन तो माइनस गधा ई। गजब सर, यहाँ कितना प्रोटॉन है, 10 गो, तो प्लस दस ही, आ इलेक्ट्रॉनों के पास चार्ज है, जोड़ेंगे तब ना एडिटिविटी कहलाएगा। अब माइनस का यहाँ पर 10 कुलम है ना, अच्छा 10 कुलम बोल रहे, बिग मिस्टेक है ना, टेन ई है ना, माइनस टेन ई और यहाँ प्लस टेन ई। देखो तो कटने वाला जो है उसको काट दो, काटने में बड़ा मजा आता है सर, टाटा बाय बाय। तो नेट चार्ज कितना आया ए पर, जीरो आ गया सर। हम तो पहले ही बोले थे, हम तो पहले ही बोले थे, है ना, हम तो पहले ही बोले थे आप सभी को कि भैया ये न्यूट्रल है, हम तो पहले ही बोले थे कि ये क्या है, ये है अपने पास न्यूट्रल, है ना। आपको नीचे दिख नहीं रहा था ना, अब दिखेगा, ठीक है। ये क्या है अपने पास, न्यूट्रल, हम तो पहले ही बोले।
देखो तो अपने पास बी का निकालो नेट चार्ज, बी का नेट चार्ज निकालो, तो बी का जब नेट चार्ज निकालोगे तो प्लस ट्वेंटी ई माइनस का twenty E, tata bye bye नहीं करवाओगे यहाँ पर, है ना, टाटा बाय बाय। क्यू बी कितना आ गया, जीरो आ गया, गजब सर, है ना। इस पर भी चार्ज कितना आ गया, जीरो। अरे भैया न्यूट्रल था, नेट चार्ज क्या आया, जीरो आया। मान लो कि किसी तरीके से, ना जाने वो क्या तरीका है, लेकिन मान लो कि किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से कुछ इलेक्ट्रॉन ए से निकाल करके कहां घुसा दिया हम, बी में, है ना, मतलब बी में डाल दिए, ठीक है। और ए से इलेक्ट्रॉन निकाल करके कहां रख दिए, बी में। अब ए से इलेक्ट्रॉन निकाल करके कहां रखेंगे, बी में रखेंगे, तो होगा क्या मुन्ना, होगा क्या, है ना, कितना इलेक्ट्रॉन निकाल दे, तो मान लो पांच इलेक्ट्रॉन, तो प्रोटॉन तो अभी दस से को रहेगा, इसमें प्रोटॉन जो है अपने पास, प्रोटॉन जो है वो अभी भी बीस ही रहेगा, इलेक्ट्रॉन जो है दस गो था, पांच गो भाग गया तो पांच गो, इसमें बीस गो था, पांच गो आ गया तो कितने, पच्चीस गो, है ना। अब एक बात बताओ, अगर नेट चार्ज निकालोगे ए पर तो उसको क्या लिखोगे, sir plus ten E minus five E, इसको सर सॉल्व करेंगे तो प्लस का आएगा, प्लस का आएगा फाइव ई, है ना। और यहां पर देखिए ना sir, plus twenty minus twenty five E, तो यहां पर सॉल्व करेंगे तो माइनस का फाइव ई आएगा। तो गजब हो गया, जिससे इलेक्ट्रॉन निकला था उस पर प्लस आ गया, जिसमें इलेक्ट्रॉन आया था उस पर माइनस आ गया, तो यहां से ये भी चीज देखने को मिलता है। अब एक बात बताओ, हमको नेट चार्ज निकाल के बताओ, ये पहले नेट चार्ज जो है कितना है, पहले नेट चार्ज कितना है, तो कहोगे कि सर पहले नेट चार्ज अगर बात करेंगे तो Q A plus Q B zero plus zero is equal to zero, है ना। इधर न्यूट्रल है दोनों तो ये चार्ज जीरो है। अगर कैसू अगर आवेश ला दिए, कैसू अगर आवेश रगड़ उगड़ के कैसू आवेश ला दिए, रगड़ के सटा के, रगड़ने का मतलब फ्रिक्शन, सटाने का मतलब गलत नहीं समझना, ठीक है, कंडक्शन, है ना, पास ला करके, पास लाने का मतलब इंडक्शन, ठीक है, सब फिजिक्स का टॉपिक है, है ना। तो यहाँ पर कैसू चार्ज लाए, इधर देखो तो नेट चार्ज कितना है, नेट चार्ज निकालोगे ए और बी का जोड़ दो, प्लस फाइव ई और minus five E, tata bye bye sir zero. अरे पहले भी जीरो बाद में भी जीरो। अगर मान लो कि आइसोलेटेड सिस्टम के बंद है तो चार्ज होने के पहले भी नेट चार्ज कितना है, जीरो, और चार्ज होने के बाद भी नेट चार्ज कितना है, zero. That means, that means, that means charge अभी भी कांस्टेंट है, जीरो, इधर भी जीरो उधर भी, before charging zero, after charging zero. यही है quantisation of charge. यही क्या है quantisation of charge, कि किसी भी आइसोलेटेड सिस्टम का चार्ज कोई वो बदल भी नहीं करेगा, इसलिए लिखा है the total charge of an isolated system is always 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 constant. बताओ मजा आया कि नहीं? मजा आया होगा तो कमेंट सेक्शन में बताना है, मजा आया होगा तो कमेंट सेक्शन में आप सभी को बताना है। चलिए अब quantisation of charge, है ना, quantisation of charge को समझते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बेसिक चार्ज समझना पड़ेगा। क्या समझना पड़ेगा मुन्ना? बेसिक चार्ज को समझना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले समझते हैं बेसिक चार्ज को। किसको समझते हैं? बेसिक चार्ज को सबसे पहले हम लोग समझते हैं। देखो बेसिक चार्ज को ई से रिप्रेजेंट करते हैं। ई का वैल्यू होता है एक दशमलव छह गुना दस के पावर माइनस उन्नीस coulomb, one point six into ten to power minus nineteen coulomb, ठीक है। तो बेसिक चार्ज जो है क्या होता है, तो आप सभी को मैं बता दूं कि किसी भी, किसी भी ऑब्जेक्ट का वह छोटा आवेश जिससे छोटा आवेश है ना उस ऑब्जेक्ट पर संभव नहीं है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? बेसिक चार्ज कहते हैं। उसको हम लोग क्या कहते हैं? बेसिक चार्ज उसको हम लोग कहते हैं मुन्ना, है ना, उसको हम लोग क्या कहते हैं? बेसिक चार्ज उसको हम लोग कहते हैं। गजब सर, समझ में आ गया सर कि बेसिक चार्ज जो है वो क्या होता है, सबसे छोटा आवेश होता है। क्वार्क अप और क्वार्क डाउन जो है, क्वार्क अप और क्वार्क डाउन जो है अपने पास है ना, ये भी आ, आ, अपने पास आ गया है, जिसका वैल्यू टू बाई थ्री ई है ना और वन बाई थ्री ई होता है। खैर हम लोग उस पर चर्चा नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि एनसीईआरटी साफ बोला है कि नेचर में इंडिपेंडेंट नहीं है, है ना, तो इसीलिए इसका चर्चा हम लोग नहीं करेंगे। तो सबसे छोटा आवेश किसी भी ऑब्जेक्ट का क्या मानेंगे? ई मानेंगे। और ई का वैल्यू कितना? One point six into ten to power minus minus nineteen coulomb. कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अब एक बात बताते हैं, देखिए कोई भी ऑब्जेक्ट है अपने पास, क्या है, कोई भी ऑब्जेक्ट है, उससे अगर इलेक्ट्रॉन निकलेगा ना, है ना, या इलेक्ट्रॉन आएगा तो एक तरीके से आता जाता है, निकलेगा या आएगा तो ये अपने पास, ये अपने पास इंटीजर मल्टीपल में निकलेगा, ठीक है, फ्रैक्शन में डेसिमल में ना निकल सकता। मतलब एक ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट से अगर इलेक्ट्रॉन को निकलना है तो या तो एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा, नहीं तो दो निकलेगा, नहीं तो तीन निकलेगा, नहीं तो चार निकलेगा, नहीं तो पांच निकलेगा, नहीं तो पांच सौ निकलेगा, नहीं तो पांच करोड़ निकलेगा, नहीं तो पांच मिलियन, पांच बिलियन, है ना, ऐसे निकलेगा। आधा को इलेक्ट्रॉन नहीं निकाल सकता है, डेढ़ को नहीं निकाल सकता है, सवा को नहीं, साढ़े तीन को नहीं, ऐसे इलेक्ट्रॉन नहीं निकाल सकते। आएगा भी तो सेम प्रोसेस, है ना। तो क्वांटाइजेशन सिर्फ चार्ज में नहीं होता है, क्वांटाइजेशन हर जगह है। जैसे नदी का पानी क्वांटाइज्ड नहीं है, एक बूंद भी निकाल सकते हो, एक गिलास, एक बॉटल, एक बाल्टी, है ना, कुछ भी कैसे भी निकाल सकते हो। लेकिन देखो बिसलरी वाला को कितने दिमाग लगाया, है ना, वो बंद किया बोतल में, एक बॉटल कर दोगे बीस रुपया, अगला खरीदना है तो फिर तुमको अगर रिक्वायरमेंट इतनी पानी का तो नहीं मिलेगा, फिर नेक्स्ट बॉटल तुमको बीस रुपया मिलेगा, है ना। वो क्वांटाइज कर दिया, लेकिन गंगा जी का पानी क्वांटाइज्ड नहीं है। तुम्हारा मास्टर भी क्वांटाइज्ड है, या तो एक मास्टर पढ़ाने आएगा, नहीं तो दो को, नहीं तो तीन को, नहीं तो चार को, है ना। आधा को मास्टर को ये पढ़ाने आ सकता है। अब मान ले कि हम, हम आधा को है, है ना, हम पढ़ाने आ गए, खाली है ना सर दिख रहा है, धर दिख ही नहीं रहा है, और भाग भाई भूत आ गया, मास्टर थोड़ी है। तो टीचर भी क्वांटाइज्ड है, या तो एक टीचर पढ़ाएंगे, नहीं तो दो, नहीं तो तीन, नहीं तो पांच, नहीं तो सात, नहीं तो पचास, ऐसे टीचर पढ़ाएंगे। नंबर ऑफ स्टूडेंट भी क्वांटाइज है, या तो एक स्टूडेंट होगा, नहीं तो दो होगा, नहीं तो तीन होगा, नहीं तो चार होगा, बहुत सारी चीजें क्वांटाइज्ड है ना। जैसे तुम किसी से प्यार करते हो, वो भी क्वांटाइजेशन है, या तो एक से प्यार कर सकते हो, या दो से कर सकते हो, या तीन से कर सकते हो, चार से कर सकते हो, पांच से कर सकते हो, सात से कर सकते हो। जमाना खराब है इसीलिए ऐसा बोल रहे हैं हम, है ना। आधा गो से प्यार कर सकते हो क्या? डेढ़ गो से, साढ़े तीन गो से, सवा गो से ना।
यह है क्वांटाइजेशन कि जब एक कंप्लीट नंबर में, है ना, जब निश्चित निश्चित मात्रा में आदान प्रदान होती है उसको हम लोग कहते हैं क्वांटाइजेशन। तो इलेक्ट्रॉन अगर निकलेगा तो एक निकलेगा, नहीं तो दो निकलेगा, नहीं तो तीन, नहीं तो चार, सवा गो, डेढ़ गो, आधा गो, पौना गो, ये सब नहीं निकल सकता। तो देखो तो इलेक्ट्रॉन निकल भी सकता है, इलेक्ट्रॉन आ भी सकता है किसी ऑब्जेक्ट से। तो मान लो एक इलेक्ट्रॉन किसी ऑब्जेक्ट से निकला तो प्लस ई चार्ज आएगा, दो गो निकलेगा तो प्लस टू ई आएगा, तीन गो निकलेगा तो प्लस थ्री आएगा, ऐसे करते एन इलेक्ट्रॉन निकल गया तो प्लस एन ई चार्ज आ जाएगा। गजब सर, फार्मूला वाला फीलिंग है ना। अब आ रहा है इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन आएगा माइनस ई चार्ज, दो आएगा माइनस टू ई, तीन आएगा माइनस थ्री, ऐसे करते करते एन इलेक्ट्रॉन आ गया तो माइनस का एन ई चार्ज आ जाएगा। ना ये प्लस एन ई और माइनस एन ई क्या है? ये चार्ज है सर, ये क्या है? चार्ज है। तो Q is equal to क्या लिख देंगे? प्लस माइनस एन ई लिख देंगे। यही है क्वांटाइजेशन, है ना। क्या आपको नेट चार्ज किसी भी बॉडी पर अगर चाहिए तो वो बेसिक चार्ज के इंटीग्रल मल्टीपल के बराबर होता है। आप प्लस माइनस कौन सी कर रहा है सर यहां पर? तो भैया चार्ज दो, दो टाइप का होता है, इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो प्लस वाला यूज करेगा, इलेक्ट्रॉन आएगा तो माइनस यूज करेगा। अरे गजब, यही तो समझना था, यही तो समझना था तुमको। अरे बताओ समझ में आया कि नहीं आया? आ गया, आ गया। तब स्टेटमेंट पढ़ते हैं। The value of total charge on an object is equal to integral, है ना, या integer multiple of the basic charge. Basic charge that means E, basic charge that means E, है ना, basic charge. This property of charge is called quantization of charge. बताओ, अरे फिजिक्स भारी है क्या, है ना? पढ़ने और समझाने का तरीका आसान और भारी हो सकता है, कोई सब्जेक्ट भारी नहीं होता है ना। हम बार बार अगर प्रैक्टिस कर ले किसी चीजों का, ठीक है, तो फिर वो चीज हमारे लिए भारी नहीं होता, वो आसान हो जाता है। समझ रहे हो? तो सही जगह रहोगे, सही से पढ़ोगे तो सही से समझ में आएगा, ठीक है। भटकने के चक्कर में रहोगे तो फिर दिक्कत है, है ना। तो तुम्हारे मेंटर पे, तुम्हारे टीचर पे, तुम्हारे गाइडर पे, है ना, डिपेंड करता है कि तुमको चीजें आसान लगेगी या फिर भारी लगेगी। तो अभी तीन बेसिक प्रॉपर्टी जो है चार्ज का हम लोगों ने खत्म किया, एडिटिविटी, ठीक है, क्वांटाइजेशन और कंजर्वेशन। और कंजर्वेशन हमने इस चीज को क्या किया, खत्म किया। अब क्वांटाइजेशन पर कुछ, है ना, न्यूमेरिकल हम लोग बना लेते हैं, ठीक है। क्वांटाइजेशन पर कुछ सवाल हम लोग बना लेते हैं। किसी चीज में कमी नहीं छोड़ेंगे, चाहे थ्योरी हो, चाहे समझाने का तरीका हो, या फिर एक्स्ट्रा टॉपिक हो, या फिर न्यूमेरिकल हो। तो देखो ना न्यूमेरिकल आया, एक फार्मूला भी पढ़े क्यू इक्वल्स एन ई, देखो कितना न्यूमेरिकल इस पे बनाते हैं, है ना। तो बोल रहा है क्या, from a neutral body ten to the power six electrons are removed, calculate the charge on the body. धीरे धीरे सवाल के लेवल बढ़ेंगे, पहले बेसिक, फिर एवरेज, फिर एडवांस आएंगे, ठीक है। तो अपने पास बोल रहा है कि एक न्यूट्रल ऑब्जेक्ट है, एक क्या अपने पास न्यूट्रल ऑब्जेक्ट है, तो ten to the power six electron को ये क्या कर रहा है, रिमूव कर रहा है, निकाल रहा है, इसका मतलब तो कैलकुलेट करने के लिए बोल रहा है चार्ज उस पर। कोई बात नहीं है भैया, रिमूव कर रहा है तो पॉजिटिव आएगा, कितने आएगा देख लेते हैं। Q equals plus minus N E होता है, प्लस एन ई यूज करो क्योंकि रिमूव हो रहा है इलेक्ट्रॉन।
तो एन का वैल्यू कितना, ten to the power six, E का वैल्यू हम लोग जानते हैं कि एक दशमलव छह गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम होता है, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा one point six into ten to the power minus nineteen, ठीक है। और यहाँ पर कितना है सिक्स, तो इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो कितना आ जाएगा अपने पास, कितना आ जाएगा अपने पास, कितना आ जाएगा अपने पास, है ना, ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो, ये आ जाएगा अपने पास माइनस का तेरह कूलम। ये आपका क्या आंसर। बोलो कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अगला क्वेश्चन बोला calculate the, calculate the charge on a body if ten to the power five electrons are added to it. Add कर रहा है, बढ़ रहा होगा तो के इक्वल्स क्या लगा देंगे, माइनस का एन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन आ रहा है, आएगा तो माइनस का चार्ज आएगा भैया, ठीक है। तो minus ten to the power यहां पर कितना five into one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, solve करो तो minus one point six into ten to the power, देखो तो यहां पर कितना हो जाएगा माइनस का चौदह कूलम। ये आपका क्या है आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला calculate how many electrons may be removed from a body so that it may have charge of one coulomb. किसी ऑब्जेक्ट से कितने इलेक्ट्रॉन को निकाल दे ताकि उस पर एक कूलम का चार्ज आ जाए। अरे मुन्ना कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेना है, है ना। यहां पर प्लस माइनस का झंझट नहीं, जब बोलेगा इलेक्ट्रॉन को ऐड कर रहा है, रिमूव कर रहा है, एक्सेस है इलेक्ट्रॉन का, ठीक है, एक्सेस है इलेक्ट्रॉन का या डिफिशियंसी है, तब जाकर के हम लोग यूज करेंगे प्लस माइनस, ठीक है। कब क्या करना है आपको पता है। तो चार्ज है एक कूलम, चार्ज है कितना, एक कूलम, ठीक है। तो बोल रहा है कितना इलेक्ट्रॉन निकाले कि एक कूलम आएगा, तो Q इक्वल्स क्या होता है, N E, number of electron निकालना है तो Q अपॉन E, एक कूलम का चार्ज लाना है, ठीक है मुन्ना, एक कूलम का चार्ज लाना है, E का value 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb, tata bye bye. Solve करो तो one upon one point six into ten to the power है ना प्लस नाइनटीन, ठीक है। अब कोई मात्रक नहीं होगा, कोई यूनिट नहीं होगा, क्यों? क्योंकि नंबर है और नंबर के पास है ना कोई यूनिट नहीं होता, नंबर के पास कोई यूनिट नहीं होता, ठीक है। इसको हटाओगे तो यहां से आ जाएगा एक जीरो, काटोगे पांच, यहां पर आठ, जब इसको आप, अ, डिवाइड करोगे ना, मुझे तो याद ही है, तो 0.625 आ जाएगा टेन टू द पावर नाइनटीन। देखिए सिग्निफिकेंट फिगर है ना, साइंटिफिक नोटेशन कहता है कि पॉइंट जो है एक अपने पास जो है डिजिट है उसके बाद होना चाहिए, तो 6.25, एक डिजिट को उधर करोगे तो पावर एक घट जाएगा, है ना, टेन टू द पावर एटीन, है ना। ये तुम्हारा क्या है आंसर। तो आपको याद रखना है number of electrons in one coulomb of charge is 6.25 into ten to the power eighteen, है ना। इस चीज को याद रखना है मेरे प्यारे, बताओ मजा आ रहा है क्या, है ना। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है क्या, can a body have a charge of 4.8 into ten to the power into ten to the power, है ना, ये इनटू है, कोई एक्स नहीं समझ लेना, ठीक है। लगता है टाइपिंग करने वाला जो है एक्स में खोया हुआ है, ठीक है, इसलिए इनटू को एक्स लिख दिया है ना। Ten to the power minus eighteen coulomb. बोल रहा है क्या कि is it charge of 4.8 into ten to the power minus eighteen coulomb is possible, है ना, क्या ये चार्ज पॉसिबल है? आओ जरा चेक करते हैं। जब भी पॉसिबल है चार्ज, नहीं पॉसिबल है, ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपके पास आएंगे, फटाक से एन निकालो। अगर एन इंटीजर है वो पॉसिबल होगा, नहीं है तो पॉसिबल नहीं होगा। अगर एन इंटीजर है तो पॉसिबल होगा, नहीं है तो पॉसिबल नहीं होगा। गजब, गजब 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 गजब। बताओ कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अब चेक करो, यहाँ से, यहाँ से चेक करोगे, जब यहाँ से जब चेक करोगे तो n बराबर क्या है, q upon E। Q का वैल्यू कितना, 4.8 point eight into ten to the power minus nineteen coulomb. E का value 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. ये देखो टाटा बाय बाय है ना, ये हट जाएगा, सोलह अड़तालीस, तो यहाँ से तीन गुना दस के पावर माइनस अठारह गुना दस के पावर प्लस उन्नीस, तो ये कितने आ जाएगा, तीन गुना दस के पावर एक, दैट मीन्स ये तीस आ गया। अरे भैया इंटीजर है एन की नहीं है, है। इसका मतलब ये क्या है कि ये चार्ज पॉसिबल है किसी भी ऑब्जेक्ट का। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप सभी बच्चे कमेंट करके बताइए, is it charge of 4.8 point eight into ten to the power minus twenty coulomb is possible? Possible. आप सभी बच्चे ने कमेंट करके बताने हैं, फटाक से कमेंट करके बताओ क्या ये चार्ज पॉसिबल है, क्या ये चार्ज जो है पॉसिबल है। यहाँ पर कुछ आपको ब्लैक शेड आ रहा होगा तो टेंशन नहीं लेना है ना, ये सब जो है ये हमार कुर्सी है तन्नी को है, है ना, हम तन्नी को, कुर्सी भी तन्नी को, ठीक है। इसका थोड़ा सा छाया शैडो आ रहा है, ठीक है, लेकिन क्या करें है ना, बहुत प्यार करते हैं इससे, आजा है ना, इसलिए इसको यहीं पे पास में रखते हैं, ठीक है। जब समझाते हैं आप सभी को तो बहुत सहारा बनता है, ऐसे करके हम समझा पाते हैं, ठीक है। <laughs> नहीं पढ़ोगे ना सब ठीक से, बड़ कूटेंगे तुम लोग को, पढ़ना जरूरी है, पढ़ना जरूरी है। इतना प्यार से पढ़ा रहे हैं, इतना अच्छा से पढ़ा रहे हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, जा भैया तू बाद में आना, ठीक है। चलो देखो एक क्वेश्चन बनाते हैं, चेक करना है ना, चेक करना है ना, कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। हाँ तो n बराबर क्या होगा, q upon E, 4.8 point eight into ten to the power minus twenty coulomb upon one point one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Tata bye bye. अरे भैया काटोगे तीन आ जाएगा, तीन गुना दस के पावर माइनस बीस गुना दस के पावर प्लस उन्नीस। भैया गड़बड़ हो गया है ना, दस के पावर माइनस वन मतलब तीन बट्टा दस, अरे कुछ पॉइंट में आएगा, इसका मतलब नोट पॉसिबल, ठीक है, क्योंकि इंटीजर नहीं आ रहा है, पूर्णांक आएगा तभी संभव है, और नहीं तो संभव नहीं है, ठीक है। तो ऐसे भी सवाल आते हैं, ठीक है। बोल रहा है क्या कि what is the amount of charge passed by one KG of electrons given that mass of an electrons electron is इतना केजी। ये बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है, ये बड़ा प्यारा क्वेश्चन। मैं चाहता हूँ वीडियो को पॉज करके, वीडियो को रोक करके आप तमाम बच्चे जो इसको ट्राई कीजिए, ठीक है। खैर आप बना लीजिएगा। देखो एक केजी इलेक्ट्रॉन में पूछ रहा है कि कितना चार्ज होगा, और चार्ज जो है इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का मास जो है दिया हुआ है। आप बताओ एक इलेक्ट्रॉन में, एक इलेक्ट्रॉन में, एक इलेक्ट्रॉन में चार्ज कितने होता है? चार्ज होता है एक दशमलव छह गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कुलम। गजब सर, एक कुलम एक, एक इलेक्ट्रॉन में इतना कुलम का चार्ज होता है, तो एक एक इलेक्ट्रॉन में कितना द्रव्यमान, नौ दशमलव एक गुना दस के पावर माइनस माइनस इकतीस के जी। तो इतना केजी इलेक्ट्रॉन में इतना चार्ज है, इतना केजी इलेक्ट्रॉन में इतना चार्ज है। अरे गजब सर, है ना। तो एक केजी में कितने होगा, कोई बात नहीं है भैया, एक दशमलव छह गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कुलम बट्टा है ना, नौ दशमलव एक गुना दस के पावर माइनस का माइनस का इकतीस के जी, है ना। देखो जब इसको सॉल्व करोगे, जब इसको क्या करोगे, सॉल्व करोगे, तो पॉइंट से पॉइंट तो अपने पास हट जाएगा, पॉइंट से पॉइंट अपने पास हट जाना है, ठीक है। तो ये आ जाएगा सोलह बट्टा इक्यानवे गुना, है ना, सोलह बट्टा इक्यानवे, ठीक है। और गुना में क्या आ जाएगा अपने पास, तो गुना में आ जाएगा अपने पास दस के पावर, देखो यहाँ पर क्या है इकतीस है, यहाँ पर क्या है अपने पास इकतीस है, है ना, और ऊपर में उन्नीस है, है ना, ये आ जाएगा अपने पास कितना, ट्वेल्व आ जाएगा, ठीक है। इलेवन वाला आंसर सही होगा, इलेवन वाला आंसर सही होगा, कहाँ गया अपने पास, है ना। जब इसको आप डिवाइड करोगे, करके देख लेना, जीरो पॉइंट वन सेवन है ना, वन सेवन फाइव एट ऐसे समथिंग आता है, तो अपने पास ऑप्शन बी इसका क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए अगला question, find the amount of electrons associated with, है ना, इतना ग्राम ऑफ सोडियम। ऐसे सवाल जब भी आपके पास आए तो बहुत प्यारे सवाल होते हैं। ऐसे सवाल में सबसे पहले आप सभी बच्चों को नंबर ऑफ मोल्स निकालने होते हैं। तो आप लिखो number of moles, number of moles in in 46 gram of sodium, ठीक है। कितना होगा नंबर ऑफ मोल्स, आपको पता है ना, पता है ना, गिवन मास अपॉन में मोलर मास या मॉलिक्यूलर मास या आयनिक मास, तो यहाँ एटम है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, एटॉमिक मास लिखेंगे, ठीक है। तो ये कितना है, छियालीस। अब बताओ सोडियम का कितने होता है, तेईस होता है, काट देंगे तो कितना होगा, दो। अरे सोडियम का बताओ ना, अपने पास ए कितना होता है, तेईस होता है। दिया गया द्रव्यमान बट्टा में क्या, परमाणविक द्रव्यमान, यही ना लिखेंगे, गिवन मास अपॉन में एटॉमिक मास। दो मोल आया कितना, छियालीस ग्राम सोडियम में कितना मोल है, दो मोल। तो सबसे पहले नंबर ऑफ मोल्स निकालना है, और नंबर ऑफ मोल्स जब निकाल लोगे उसके बाद क्या करना है, सुनो, निकालो number of particles, number of number of particles in one mole, in one mole. तो number of particles in one moles कितना होता है, एवोगाड्रो नंबर के बराबर। तो यहां से छह दशमलव जीरो दो तीन गुना दस के पावर तेईस पार्टिकल आता है, ठीक है। इतना पार्टिकल होते हैं एक मोल में, ठीक है। तो बताओ दो मोल में कितने होंगे, दो मोल में कितने, number of particles in two है ना मोल्स कितना होगा, दो गुना छह दशमलव जीरो दो तीन गुना दस के पावर तेईस पार्टिकल, इतना पार्टिकल है। तो दो गो प्रोसेस अभी तक अपना, एक number of number of number of number of moles निकाला हमने, और नंबर ऑफ मोल्स निकालने के बाद नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकाला। एक मोल में इतना पार्टिकल होता है, दो मोल में दो गुना इतना होगा, है ना। तो बोल रहा है क्या, find the number of electrons associated with इतना ग्राम ऑफ सोडियम। आप नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर निकालोगे, अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर निकालोगे, अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालोगे एन, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन में कुछ नहीं करना मुन्ना, सोडियम है ना, सोडियम है ना, इसमें ग्यारह इलेक्ट्रॉन है और इसमें है ना एटॉमिक मास कितना है, तेईस है, ठीक है। तो सबसे पहले तो जितना इलेक्ट्रॉन है उतना लिख दे, और बाद नंबर ऑफ पार्टिकल से इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो नंबर ऑफ पार्टिकल कितना आया, two into six point zero two three into ten to the power twenty three, इतना है तुम्हारा number of electrons in forty six gram of water.
अच्छा यहीं पर बोलता find the charge associated with 46 gram of sodium, तब क्या करते? अरे भैया Q is equal to लगा देते एन ई, है ना, N हम लोग को पता है कि इतना है, एकरा में गुना कर देते, इसमें मल्टीप्लाई कर देते 1.6 point six into ten to the power minus minus nineteen coulomb से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, find the number of electrons and charge associated with 180 gram of water, है ना, वाटर तो H2O है ना, बोल रहा है 180 ग्राम H2O में कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होगा और कितना चार्ज होगा। मैं चाहता हूं कि इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइए। अगर नहीं बना पाएंगे, है ना, सेम प्रोसेस है, सबसे पहले मोल निकालना है, तो मोल निकालोगे तो 10 मोल आ जाएगा, 180 बट्टा, है ना, एक कर कितना होगा, मोलर मास कितना दो, और इसका कितना हो जाएगा 16, तो 18, तो 10 मोल आ जाएगा। उसके बाद नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकालोगे, नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकालने के बाद, ठीक है, इसमें इलेक्ट्रॉन कितना होगा, तो हाइड्रोजन के पास दो इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन के पास, पास आठ, दस गुना नंबर ऑफ पार्टिकल्स कर दोगे तो आ गया number of electrons, number of electrons आ गया तो क्यू इक्वल्स नहीं लगा दोगे। अब बना नहीं पाओगे तो कमेंट कर देना, किसी और वीडियो में हम इसको बना देंगे, ठीक है। चलिए some other properties of charge, जाना नहीं है, थकना नहीं है, रुकना नहीं है, झुकना नहीं है, ये सारी चीजें आपके अंदर होनी चाहिए। कुछ देर और, कुछ देर और, उसके बाद लेक्चर आपका खत्म होगा। पूरा देख के जाओ। अबाउट चार्ज जो मैंने थंबनेल पर लिखा है उसको बहुत ही शानदार तरीके से क्लियर कर रहा हूं, और मैं गारंटी देता हूं इतना डिटेल वीडियो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कोई भी यूट्यूब पर आकर के नहीं पढ़ाएंगे, है ना, चाहे कितनों बड़े नामी टीचर का है नहीं, क्या उनको नहीं आता है? आता है, पेड कोर्स में पढ़ाते हैं, आता है कोचिंग में पढ़ाते हैं, है ना, यूट्यूब पर इतना ही देते हैं, इतना। लेकिन तो विराज मास्टर जो है ना, पूरा धोती खोलने वाला है, पूरा धोती खोलने वाला, पूरा पढ़ाएगा, पूरा जितना है ना सब पढ़ाए। क्योंकि भैया अपना इंग्लिश मीडियम का कोई पेड कोर्स नहीं चलता है, कोई पेड कोर्स नहीं है ना, आपको पूरा पढ़ाने वाले, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं ना। बोल रहा है क्या, repulsion force acts in like charges and attractive, है ना, force acts in unlike charges. ये भैया तन्नी को बात है, प्लस प्लस में काम करेगा रिपल्सन, माइनस माइनस में रिपल्सन, प्लस माइनस में अट्रैक्शन, है ना, और अपने पास माइनस प्लस में अट्रैक्शन, वही बात बोल रहा है, छोड़ दो इसको, ठीक है। बोल रहा है speed does not affect charge, है ना, चार्ज को वेलोसिटी और स्पीड अफेक्ट नहीं कर सकता है, क्योंकि चार्ज जो है नेचर में इनवेरिएंट होता है। इनवेरिएंट का मतलब स्पीड के साथ उसका वैल्यू चेंज नहीं होगा, स्पीड के साथ उसका वैल्यू चेंज नहीं होगा। अगर यहां पर रेस्ट पर कोई चार्ज है, ठीक है, और इसमें मान लो कि इसका चार्ज है टेन कूलम, ठीक है, अगर इसको आप वेलोसिटी दे दोगे v और ये आ जाएगा किसमें, मोशन में, तो अब भी इस पर चार्ज कितना होगा, टेन कूलम भी होगा। चार्ज पर कोई मोशन का इफेक्ट आने वाला नहीं है, लेकिन हाँ स्पेसिफिक चार्ज पर मोशन का इफेक्ट आता है। तो स्पेसिफिक चार्ज क्या होता है जरा सीख ले हम लोग, ठीक है। तो चार्ज और एक अपने पास नया चीज आता है स्पेसिफिक चार्ज, है ना, स्पेसिफिक चार्ज आता है, स्पेसिफिक का स्पेलिंग चेक कर लेना, ठीक है। स्पेसिफिक चार्ज कैसे निकालते हैं किसी ऑब्जेक्ट का, है ना, तो उसी का चार्ज, ठीक है, उसी ऑब्जेक्ट का चार्ज अपॉन में उसका मास, तो Q by M को ही स्पेसिफिक चार्ज हम लोग कहते हैं प्यारे, ठीक है। तो जब आप जानते हैं कि वेलोसिटी बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, तो अपने पास जो ऑब्जेक्ट है उसका मास अफेक्ट होता है, तो उसके वजह से अपना स्पेसिफिक चार्ज भी अफेक्ट होने वाला है, ठीक है, स्पेसिफिक चार्ज भी उसका अफेक्ट होने वाला है। तो अपने पास अगर वेलोसिटी बहुत ज्यादा है तो मास बहुत बढ़ता है। जैसे कोई भी पार्टिकल को स्पीड ऑफ लाइट से चला दो तो उसका मूविंग मास इनफाइनाइट हो जाएगा, है ना। तो बहुत ज्यादा अगर स्पीड से कोई पार्टिकल ट्रेवल कर रहा है तो उसका स्पेसिफिक चार्ज जो है डिक्रीज करता है, ठीक है। खैर अभी आप इस चीज को समझे, तो यहां से क्वेश्चन बनता है, है ना, find specific charge of electron, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन का स्पेसिफिक चार्ज क्या होगा, तो इलेक्ट्रॉन का अपने पास आ, चार्ज कितना, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. ना सर माइनस भी होता है, अरे होता है, अभी सिर्फ परिमाण से मतलब है, मैग्नीट्यूड से मतलब है, सिर्फ नंबर लिख रहे हैं ना। और मास कितना, 9.1 point one into ten to the power thirty one K G, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेना, तुम्हारे पास आंसर जो है वो आ जाएगा। ये क्या है, तो यह है स्पेसिफिक चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Charging an object also affect its mass. देखिए कोई भी ऑब्जेक्ट को अगर चार्ज करेंगे, कोई भी ऑब्जेक्ट को क्या करेंगे, चार्ज करेंगे, तो यहां से दो रास्ता है, या तो पॉजिटिव चार्ज कर सकते हैं या फिर नेगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज तब आएगा जब इलेक्ट्रॉन रिमूव करेंगे, नेगेटिव चार्ज तब आएगा जब इलेक्ट्रॉन को ऐड करेंगे। तो इलेक्ट्रॉन रिमूव होगा तो इलेक्ट्रॉन का मास जाएगा क्या आएगा, अरे मतलब जाएगा या उतना ही रहेगा, बताओ। तुमको भगा देगा कहीं से, है ना, तो तू अपन द्रव्यमान लेके जाएगा छोड़ के जाएगा? नहीं सर, आत्मसम्मान की बात है, हम आत्मा को ही छोड़ देंगे, है ना, वहीं पर रहेगा द्रव्यमान, है ना। अरे ना भैया, तुम अगर कहीं से जाओगे ना, अपना मास लेकर के जाओगे, है ना। तो इलेक्ट्रॉन अगर जाएगा तो अपना मास लेके जाएगा, मतलब पॉजिटिव चार्ज जब आएगा किसी ऑब्जेक्ट पर मास डिक्रीज कर जाएगा, और निगेटिव आएगा तो इलेक्ट्रॉन आएगा मास लेकर के आएगा तो मास इंक्रीज कर जाएगा। लेकिन ये डिफरेंस इतना छोटा होता है कि इन प्रैक्टिकल लाइफ इसको इग्नोर करके चलते हैं। अरे भैया मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होता ही कितना है, 9.1 point one into ten to the power minus thirty one K G, बहुत छोटा, लगभग जीरो के बराबर, ऑलमोस्ट जीरो के बराबर। बताओ फीलिंग्स फॉर फिजिक्स, है ना, आ रही है दिल में? अरे आ रही है दिल में फीलिंग्स फॉर फिजिक्स, है ना। अच्छा लग रहा होगा जहां पढ़ने जाते हो, कोचिंग में, स्कूल में, बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन में, Viraj Sir Science Samrajya के बारे में बताना कि भाई एक बार उनका लेक्चर भी देख ले। और ये रुकने वाला नहीं है, ये रुकने वाला लेक्चर नहीं है। अगर आपका प्यार, आपका समर्थन, आपका सपोर्ट मिलेगा, है ना, तो ये बढ़ेगा, घटेगा नहीं, है ना। ये ये जो आप देख रहे हैं वोल्टेज मेरा पढ़ाने का, ये बढ़ेगा, ये घटने वाला नहीं है। बताओ, कमेंट करना, है ना, कैसा लगा आज का क्लास। तो आपसे अगर कोई पूछेगा कि एक ऑब्जेक्ट है उसको पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज पॉजिटिवली चार्ज किया गया तो उसके मास पर क्या इफेक्ट आएगा, भैया डिक्रीज कर जाएगा। निगेटिवली चार्ज किया गया है इंक्रीज कर जाएगा। चार्ज किया गया है मे इंक्रीजेस मे डिक्रीजेस, का पता प्लस आया का पता माइनस आया, हम तो दोनों लेके चलेंगे ना, समझ रहे बात को। चलिए अगला property, next property, next property, the charge given to the conductor gets distributed over its surface. Now very important property, है ना, ये सब बस ऐवे ही है ना, प्रॉपर्टी है चार्ज का।
अगर ये कंडक्टर है, ये क्या है, अगर तुम्हारे पास कंडक्टर है, यहां पर अगर तुम चार्ज दोगे तो कुछ देर के बाद देखोगे कि ये सारा चार्ज, अगर कंडक्टर है तो अब, इंसुलेटर है तो ना है, सारा चार्ज जो है इसके सरफेस पर क्या कर जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट कर जाएगा, ठीक है। अगर कंडक्टर है तो, तो आप किसी भी कंडक्टर को अगर कहीं पर भी चार्ज दोगे तो सारा चार्ज कहाँ डिस्ट्रीब्यूट होगा, सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, ठीक है। इंसुलेटर में जहां दोगे वहीं रहेगा, बोलता वाला काम है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। लिखा a rest charge produces only an electric field. एक चार्ज जो रेस्ट पे होता है सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड बनाता है। A charge moving with uniform velocity produces an electromagnetic electro electromagnetic field. एक चार्ज जो मूविंग होता है और यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूविंग होता है वो मैग्नेटिक फील्ड को बनाता है। And an accelerated charge produces electromagnetic wave. बच्चा ये सारा चैप्टर है आपका, ये सारा का सारा चैप्टर है आपको। हम पढ़ाएंगे इलेक्ट्रिक फील्ड इस चैप्टर में, चार्ज रेस्ट पर होगा। आपको मैग्नेटिज्म में पढ़ाएंगे magnetic field, charge uniform velocity से चल रहा होगा। आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पढ़ाएंगे, वहां चार्ज एसेलरेटेड होगा। वहां चार्ज क्या होगा, एसेलरेटेड होगा, वहां चार्ज एसेलरेटेड एसेलरेटेड होगा, ठीक है। तो चलिए बहुत ही बहुत ही बहुत ही बेहतरीन शानदार तरीके से अभी मैंने शूट किया इस लेक्चर को, ठीक है। आप बताओगे कि आपको कैसा लगा, ठीक है। Thank you for watching आप सभी को, और हिम्मत और हौसला बनाए रखना मेरे दोस्त। अगर हिम्मत हो तो एक चींटी जो है, एक चींटी जो है वो भी अपने, है ना, अपने अपने द्रव्यमान से ज्यादा द्रव्यमान को उठा सकती है, ठीक है। और हिम्मत ना हो तो हाथी जैसा शरीर भी रख के कोई कोई फायदा नहीं, समझ रहा है। तो अपने हौसलाओं को हमेशा बुलंद रखिए, अपने जज्बा को हमेशा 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 क्रांतिकारी बनाइए, और हमेशा किसी भी परिस्थिति से लड़ने का हिम्मत जो है अपने आप के अंदर डेवलप कीजिए। आप देख रहे थे Science Samrajya, आपको पढ़ा रहे थे विराज आर्या सर। कैसा लगा आपको क्लास, आप सभी बच्चों को बताना है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी बच्चों को, बहुत सारा प्यार, लव you all. बहुत ही जल्द हम लोग मिलेंगे। चार्ज का दो और लिंक टॉपिक बचा हुआ है, चार्जिंग है ना, methods of charging by friction, conduction, induction, numerical के साथ पढ़ाएंगे आपको, ठीक है। और उसके बाद है ना चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, हालांकि चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन इलेक्ट्रिक फील्ड में पढ़ा देंगे। तो आपका दूसरा लेक्चर जो होगा इसी पर होगा, मेथड्स ऑफ चार्जिंग पर, और तीसरा लेक्चर से हम लोग कूलम्ब्स लॉ की पढ़ाई करेंगे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, है ना। अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए, खूब हंसिए, खूब पढ़िए, खूब खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।